Hello Friends, Asset Compounders, Once Again Welcome All of You आज हम लोग जानेंगे Flash Crash के बारे में कि Flash Crash क्या होता है Flash Crash में मार्केट बहुत तेजी से तूटता है, गिरता चला जाता है, जब दस्त गिरावट आता है तूटने के बाद मार्केट उतनी ही तेजी से रिकवर भी करता है ऐसा ही Flash Crash आया था United States में 2010 में ये Flash Crash लगबख 36 मिनट तक चला था और इसमें US को लगबख ट्रिलियन डॉलर का नुकसान हुआ था इस Crash में ये Crash, जब भी ऐसा Flash Crash आता है, इक नोमी को बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुशता है और स्रिफ और सिफ चन्द मिनटों में आता है, ये Flash Crash कुछ सेकंड के लिए भी हो सकता है, कुछ मिनट के लिए भी हो सकता है इसलिए इसे Flash Crash कहते हैं, ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो को जानने के लिए और देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सेर और सब्सक्राइब करें और भी इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ हम आपके पास आते रहेंगे, थैंक यू सो मच